हेलो स्टूडेंट, CG Shiksha में आपका स्वागत है। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने देखा था न्यूरॉन्स के प्रकार, है ना, टाइप ऑफ न्यूरॉन्स। तो क्या क्या देखा था? एक ध्रुवीय तंत्रिका कोशिका, द्विध्रुवीय तंत्रिका कोशिका, है ना, उसके बाद बहुध्रुवीय तंत्रिका कोशिका और कूट एक ध्रुवीय न्यूरॉन्स देखा, ठीक है। उसके पश्चात आज हम लोग देखेंगे अध्रुवीय न्यूरॉन्स, एपोलर न्यूरॉन्स जिसको बोलते हैं, एपोलर अध्रुवीय न्यूरॉन्स, जिसमें ध्रुव नहीं पाया जाता। ये क्या होता है? सबसे सरल न्यूरॉन्स की के कैटेगरी में आता है, जो सिलेंट्रेटास हाइड्रास में मिलते हैं। ये क्या होते हैं? इसमें प्रवर्ध पाए जाते हैं, उंगलीनुमा डेंड्रॉन और एक्सॉन में विभाजित नहीं होते हैं। इनके स्वभाव के आधार पर इनको तीन प्रकार से बांटा गया है। किसको? अध्रुवीय न्यूरॉन्स को इनके नेचर के बेसिस पे थ्री भागों में बांटा गया, थ्री लेयर्स में। इसमें पहला है संवेगी न्यूरॉन्स, सेंसरी न्यूरॉन्स न्यू न्यूरॉन्स। इसकी इसमें क्या होता है, जो तंत्रिका तंत्र होता है संवेदी अंगों के द्वारा पहुंचता है, जैसे कि घ्राण एपिथेलियम के न्यूरॉन्स। फिर है चालक न्यूरॉन्स, ये केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से संवेदना प्रभावी अंगों में जाते हैं। क्या होता है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जो होता है वहाँ से जो संवेदनाएं हैं वो कहाँ जाते हैं, जिस अंगों के लिए वो संवेदना होते हैं वहाँ तक जाते हैं। इन्हें अपवाही न्यूरॉन्स भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इनको? अपवाही न्यूरॉन्स बोलते हैं। फिर है संयोजक न्यूरॉन्स, एडजस्टर न्यूरॉन्स। इन न्यूरॉन्स द्वारा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में पाए जाने वाले दो या दो से अधिक न्यूरॉन्स क्या होते हैं, परस्पर जुड़े रहते हैं। संयोजक मतलब ही होता है जुड़ना, एडजेस्टर जिसको बोलते हैं ना, इनके जो न्यूरॉन्स होते हैं वो क्या होते हैं, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में पाए जाने वाले दो से अधिक न्यूरॉन्स जो होते हैं वो एक दूसरे से जुड़ते हैं। फिर है तंत्रिकाएं, नर्व्स। न्यूरॉन्स के पश्चात हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे तंत्रिकाएं। मेरुरज्जु और मस्तिष्क से बाहर की जो तंत्रिकाएं पाई जाती है, मेरुरज्जु मतलब स्पाइनल कॉर्ड हो गया आपका, उनके बाहर की जो तंत्रिकाएं पाई जाती है उन तंत्रिकाओं का निर्माण तंत्रिका कोशिकाओं से मिलकर होता है। ऐसे बड़ी जो तंत्रिकाएं होती हैं उनका निर्माण कैसे होता है, तंत्रिका कोशिकाओं से मिलकर होता है। इनके एक्सॉन तंत्रिका का रूप ले लेते हैं तथा इनके साइटॉन जो होते हैं वो गुच्छिकाएँ बनाते हैं। इनके जो क्या होता है, इनके जो एक्सॉन होते हैं, है ना, वो क्या करते हैं, तंत्रिका का रूप ले लेते हैं। और इनके जो साइटॉन, एक्सॉन मतलब ऊपर का भाग हो गया और साइटॉन मतलब नीचे का, ये क्या होता है, गुच्छिका गैंग्लिया बनाते हैं। तंत्रिका में कई तंत्रिका तंतु छोटे पुलों में पाए जाते हैं। जो तंत्रिका होते हैं उनमें जो तंत्रिका तंतु होते हैं वो कैसे पाए जाते हैं, छोटे पुलों में पाए जाते हैं। जस्ट लाइक ये है साइटॉन, है ना, ये क्या करते हैं, प्रोसेसेस करते हैं। और ग्रेन्यूल्स, ये जो होते हैं ग्रेन्यूल्स कहलाते हैं और ये जो होते हैं न्यूक्लियस। क्लियर। उत्पत्ति भ्रूणीय बाह्य चर्म के द्वारा होती है। किसकी? नर्व्स की जो उत्पत्ति होती है वो किसके द्वारा होती है? बाह्य चर्म एक्टोडर्म के माध्यम से होती है। या परिधि तंत्रिका तंत्र बनाता है। परिधीय तंत्रिका तंत्र मतलब जो बाहर बाहर के जो बाहरी केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से जो दूर में होते हैं उन तंत्रिका तंत्र तंत्रिका तंत्रों का निर्माण तंत्रिका इनकी स्वान कोशिकाओं से भी पाई जाती है। ये कोशिकाएं जो होती है तंत्रिका तंतु और गैंग्लियानी या गुच्छकों का आवरण बनाती है। ये क्या करती है, ये कोशिकाएं तंत्रिका तंतु जो होते हैं उनका आवरण, मतलब बाहर का परिधीय भाग जो आवरण होता है उसको और गुच्छकों का क्या करती है और गैंग्लियानी और गुच्छकों का आवरण बनाती है। फिर है तंत्रिका छद कोशिकाएं, एपिडेमल सेल। एपिडेमल सेल जो है इसमें क्या होता है, मस्तिष्क जो होता है मेरुरज्जु की गुहाओं का स्तर तंत्रिका छेद कोशिकाओं का बना होता है जो स्तंभाकार उपकला बनाती है। इन कोशिकाओं में विभाजन होता है, इनमें डिवीजन पाया जाता है तथा इनके पतले और लंबे प्रवर्ध, इनमें पतले पतले लंबे प्रवर्ध रस्सीनुमा प्रवर्ध निकले रहते हैं जो क्या करते हैं, जो तंत्रिका उत्तक होते हैं उसमें जाकर घुस जाते हैं। तंत्रिका छद कोशिकाएं जो होती है भ्रूणीय अवस्था में पद्मा भी होती है, पद्मनाभी होती है। वयस्क अवस्था में कुछ स्थानों पर पद्माभ पाए जाते हैं, मतलब जो सीलिया होती है जस्ट लाइक ये जो रस्सीनुमा तंत्र जो प्रवर्ध होते हैं उसमें पाया जाता है। फिर है तंत्रिका स्रावी कोशिकाएं। क्या है चौथा है आपका तंत्रिका स्रावी कोशिकाएं। तंत्रिका स्रावी, स्रावी का मतलब होता है सिक्रेशन, ठीक है। कुछ हार्मोन सिक्रेट करती है रुधिर में, जो क्या कहते हैं कुछ हार्मोन सिक्रेट करती है और क्या करता है वो रुधिर में घुस जाता है, एंटर कर लेता है और इसे तंत्रिका स्रावी कोशिकाएं कहते हैं। कशेरुके के मस्तिष्क में तंत्रिका स्रावी कोशिकाएं तंत्रिका हार्मोन्स का स्त्रावण करती है जो बदले में पिट्यूटरी ग्रंथि के हार्मोन्स के स्त्रावण का नियंत्रण करती है। पिट्यूटरी ग्रंथि जो होता है मतलब पीयूष ग्रंथि जो होता है उसका जो हार्मोन्स होता है उसको निकलने में, सिक्रेट करने में क्या करता है, नियंत्रण करता है। कौन? तो तंत्रिका स्रावी ग्रंथियां। फिर है तंत्रिका या चेतना उत्तक के कार्य, फंक्शंस ऑफ नर्वस टिश्यू और न्यूट्रल टिश्यू। चेतना उत्तक के कार्य, तंत्रिका या फिर चेतना उत्तक। तंत्रिका तंत्र जो होता है वो सूचनाओं को ग्रहण, विश्लेषण तथा संचरण करने का कार्य करता है। जो तंत्रिका तंत्र होता है वो क्या कार्य करता है, सूचना जो आता है उसको ग्रहण करता है, मतलब पहले ले लेता है, फिर विश्लेषण करता है कि इस सूचना को किस जगह पर जाना है और किसको इसकी आवश्यकता है, मतलब ये किस जगह पे जाके कार्य कर सकता है या इसकी कार्य करने की क्षमता कहाँ पे है, उसका विश्लेषण भी तंत्रिका तंत्र करता है। फिर उसको क्या करता है, संचरण कर देता है, मतलब उस अंग तक पहुंचा देता है। तंत्रिका तंत्र के उत्तक जो होते हैं शरीर के विभिन्न अंगों की सक्रियता एवं क्रियाशीलता के समन्वय समन्वय स्थापित करती है। मतलब कि जो क्रिया सक्रियता होता है, एक्टिविटी जो होती है किसी भी अंग का, या फिर कैसे क्रिया करेगा, कैसे वर्क करेगा, वो उन दोनों को क्या कौन नियंत्रित करता है, तंत्रिका तंत्र। संवेदी तंत्रिका कोशिकाएं जो होती है उद्दीपनों को ग्रहण करती है। क्या करती है, जो संवेदी तंत्रिका कोशिका होती है वो उद्दीपन जो आते हैं उसको ग्रहण करती है। ये क्या करता है, न्यूरल अंतर अंतर तंत्रिका तंत्र संवेदी तंत्र के उद्दीपनों को पहुंचाती है, जहां से ये मोटर संवेदना मोटर इंपल्स के रूप में मोटर तंत्रिका तंत्र से होते हुए पेशियों तथा ग्रंथियों तक पहुंचता है। यह ऊतक सोचने, समझने एवं चेतना संबंधी संवेदनाओं को मतलब जितने भी इमोशंस होते हैं वो सारे कहाँ से होते हैं? तंत्रिका तंत्र से होते हैं और ये सारे क्रिया ऐच्छिक और अनैच्छिक के रूप में कार्य करते हैं, ठीक है। तिलचट्टा का जीवन इतिहास, life cycle, life history of cockroach. तिलचट्टा अर्थात कॉकरोच आप लोगों ने देखा होगा, जिसको क्या बोलते हैं? पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना। क्या बोलते हैं? पेरीप्लेटा, पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना इसका साइंटिफिक नेम है। ये सभी जगह पाया जाता है, लगभग हमारे भारतवर्ष में तो सा, सारे जगह में देखा जाता है, ठीक है। इस इसका उत्पत्ति जो है वो अमेरिका में होने के कारण इसे पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना नाम दिया गया है। ये कॉकरोच शब्द जो है एक स्पेनी शब्द कुकरोचा से बना है और भारत में कॉकरोच निम्न प्रकार का पाया जाता है। कौन कौन सा? ब्लॉटेना जर्मिका, ब्लाटा ओरिएंटलिस, पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना और पेरीप्लेनेटा ऑस्ट्रेलियासिस। ऑस्ट्रेलियन कॉकरोच पाया जाता है, अमेरिकन कॉकरोच पाया जाता है, ओरिएंट कॉकरोच पाया जाता है और जर्मन कॉकरोच हमारे भारत में पाया जाता है। अगर इसका वर्गीकरण देखेंगे तो ये क्या क्या होता है? एनिमिलिया, मेटाजोआ, एंटेमेरा, एंटेरजोआ डिवीजन इसका है बाइलेटरेलिया, सेक्शन यूसिलोमेटा, संघ जो है आर्थ्रोपोडा, गण, गण है जो आर्थोपेटेरा। आर्थोपेटेरा गण जो होता है उसमें क्या क्या पाया जाता है? दो जोड़ी पंख पाया जाता है, मुख और चबाने वाला होता है। वंश जो है पेरीप्लेनेटा, और अगर जाति देखेंगे तो अमेरिका का है तो अमेरिकाना, जर्मन का है तो जर्मिनाना, इस प्रकार से इसको डिवाइड करते हैं। क्लियर। अगर इसका अगर इसका स्वभाव और प्रकृति देखेंगे तो इसका स्वभाव क्या है? ये अंधेरे में रहता है और कोना कुचरा में घुस के पाया जाता है, नाली, नालियों में, रेल के डिब्बों में, शौचालयों में, थोड़ी गंदी वाली जगह जहाँ पे होती है, गंदगी जहाँ पे होती है, कूड़ा करकट, वहाँ पे अधिक मात्रा में पाया जाता है। अगर इसका एक्सटर्नल फीचर देखेंगे तो इसका जो बॉडी होता है वो दो से छः सेंटीमीटर लंबा और एक दशमलव लगभग एक से डेढ़ सेंटीमीटर तक चौड़ा होता है। इसका अगर नर का शरीर देखेंगे तो मादा से छोटा होता है, मतलब मादा फीमेल कॉकरोच का जो बॉडी होता है वो थोड़ा बड़ा होता है मेल कॉकरोच से। खंडयुक्त होता है, चपटा होता है, पंखों से ढका होता है। इसकी अगर गति देखेंगे तो सत्तर से एक सौ अस्सी सेंटीमीटर सेकेंड होती है। इनका रंग लगभग लाल और भूरा होता है। इसके बारे में ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसको सब लोग आप लोग जानते हैं। इसका जो शरीर होता है वो काइटिन तथा लाइपोप्रोटीन का बना कंकाल का बना होता है, ठीक है। जो कंकाल होते हैं अनेक छोटी छोटी पट्टियों का होता है जिसे स्क्लेराइट कहते हैं। स्क्लेराइट आपस में लचीली झिल्ली, आर्टिकुलर झिल्ली से जुड़े रहते हैं। इस झिल्ली की उपस्थिति के कारण स्क्लेराइट अपने स्थान पर गतिशील होते हैं और स्क्लेराइट राइट्स टर्गाइट्स अधर के सटरनाइट्स तथा पार्श्व के प्यूलाराइट्स कहलाते हैं, ठीक है। जो बाह्य कंकाल होता है ना इसका कॉकरोच का, वो क्या होता है? अनेक पट्टियों में विभक्त होता है और इन पट्टियों को अलग-अलग नाम दिया गया है, जैसे लाइक टर्गाइट्स, प्लेटाइट्स, स्टेनाटाइट्स, है ना। इस प्रकार का कॉकरोच जो है वो दिखाई देता है।
इसको हम लोग तीन भागों में, इसकी जो बॉडी होती है उसको तीन भागों में बांट सकते हैं। क्या क्या में? सिर में, वक्ष में और उदर में। सिर जो है वो तिकोना होता है और शरीर से समकोण पर स्थित होता है। ये जो इसका गर्दन होता है वो नलीदार होता है और धड़ से जुड़ा रहता है। गर्दन के पृष्ठ तथा अधर तल पर स्क्लेराइट्स पाए जाते हैं। इनमें पेशियां भी उपस्थित होती है जिनकी सहायता से जो सिर होता है वो हिल डुल सकता है। सिर जो होता है वो छह खंडों का बना होता है और इसके ऊपरी भाग पर एक जोड़ी संयुक्त आंखें पाई जाती है। सिर का ऊपरी भाग जो होता है वो दो पट्टियों में विभक्त होता है। देखो क्या बोल रहा है कि जो इसका शरीर होता है, सिर जो होता है, सबसे पहला भाग हम लोग देखेंगे सिर। तो सिर जो होता है वो समकोण पर स्थित होता है और छोटी नलिकाकार गर्दन वाला होता है, धड़ से जुड़ा रहता है। गर्दन का जो पृष्ठ होता है, गर्दन का जो पीछा वाला भाग होता है वो अधर तल पर अनेक स्क्लेराइट्स के बने होते हैं। इनमें पेशियां भी उपस्थित होती है जिनकी सहायता से जो सिर है वो हिल डुल सकता है। इनकी सिर जो है वो छह खंडों का बना होता है, छह खंडों से मिलकर बना होता है तथा इसकी ऊपरी भाग जो होती है उनमें दो संयुक्त आंखें पाई जाती है। सिर का ऊपरी भाग दो पट्टियों का बना होता है जिसको क्या बोलते हैं? एपिक्रेनियल प्लेट्स कहते हैं। जो दो भागों से मिलकर बना होता है उसको क्या बोलते हैं? एपिक्रेनियल प्लेट्स। यह आपस में एक दरार द्वारा जुड़ी रहती है। इस दरार को क्या बोलते हैं? एपिक्रिनल सूचर कहते हैं। एपिक्रेनियल प्लेट्स के सामने की तरफ एक चौड़ी पट्टी फ्रॉन्स पाई जाती है जो सामने की ओर क्लिपियस से जुड़ी रहती है। क्लिपियस आगे के ऊपर होठ या और लेब्रम बनाती है जो सिर के पार्श्व प्लेटों को जीना कहते हैं। जस्ट लाइक ये देखो, ये जो सिर है ये छह भागों से मिलकर बना होता है, ठीक है, छह भागों से मिलकर बना होता है। इसमें क्या पाया जाता है? एक जोड़ी संयुक्त आंखें पाई जाती है, ठीक, और इसके साथ साथ इसमें छह खंडों का बना होता है। इसमें क्या होता है, छह खंडों के ऊपर की जो दो पट्टियों पट्टियां होती है वो क्या होती है? एपिक्रेनियल प्लेट्स के प्लेट्स कहते हैं, जिसे ये आपस में दरार द्वारा जुड़ी रहती है। मतलब छोटे छोटे वो छिद्र टाइप के क्या होता है, जो दरार होता है ना दीवारों के बीच में ऐसे क्रैक बन जाता है लेकिन फिर भी दीवार जुड़ा रहता है, उस टाइप का ये दरारों के द्वारा जुड़ी रहती है और एपिक्रेनियल सूचर कहते हैं। एपिक्रेनियल प्लेट्स के सामने की तरफ एक चौड़ी पट्टी जो होती है वो फ्रांस पाई जाती है जो सामने की ओर क्लिपियस से जुड़ी रहती है। क्लिपियस जो होता है वो आगे की ओर खिसक कर क्या करता है, ऊपर का होठ या लेब्रम बनाता है। सिर के पार्श्व प्लेटों को क्या कहते हैं, जीना कहते हैं। सिर में पार्श्व प्लेटें पाई जाती है जिसको क्या बोलते हैं, जीना कहते हैं। संयुक्त आंखें जो होती है उसके सामने क्या पाया जाता है, एंटीना पाई जाती है। क्लियर। प्रत्येक एंटीना के तीन भाग होते हैं। अगर एंटीना देखेंगे इस प्रकार का कॉकरोच में एंटीना पाया जाता है, उसमें तीन भाग होते हैं। उन तीनों भागों में सबसे बड़ा भाग जो होता है उसको फ्लैजेलम बोलते हैं, बीच का छोटा भाग होता है जिसको पेडिसेल बोलते हैं। जस्ट लाइक सबसे बड़ा भाग ऊपर का होता है उसको क्या बोलते हैं, एंटीना का सबसे ऊपर बड़ा बड़ा भाग होता है जिसको क्या बोलते हैं, फ्लैजेलम बोलते हैं। जो बीच का भाग होता है उसको पेडिसेल बोलते हैं और नीचे का भाग जो होता है उसको स्कैल्प बोलते हैं, ठीक है।
इसको नोट डाउन कर लेंगे फ्लैजिलम। छोटा भाग को क्या बोलेंगे? पेडिसेल, और निचला भाग को बोलेंगे स्कैप। स्कैप सिर के पीछे, सिर के एक गड्ढे में स्थित होता है। स्कैप जो होता है सिर का एक गड्ढा होता है, उसमें स्थित होता है, जो बॉडी से मतलब सिर से एंटी एंटीना को जोड़ा रखता है, ठीक है। एंटीना पर संवेदनी सीटी पाई जाती है जो स्पर्श का बोध कराती है। उसमें क्या होता है, अगर वो किसी में टच होता है तो ये जो टच का अनुभव होता है, मतलब टच का जो फील होता है वो उसको एंटीना के माध्यम से होता है। एंटीना को इधर उधर घुमा सकता है कॉकरोच जो होता है। एंटीना के निकलने स्थान पर एक पीले रंग की संरचना पाई जाती है, इसको क्या बोलते हैं? फेनेस्ट्रा कहते हैं। क्या बोलते हैं? फेनेस्ट्रा। जो कॉकरोच का तृतीय नेत्र होता है यह निष्क्रिय होता है। कॉकरोच में तीन नेत्र पाए जाते हैं, दो संयुक्त होता है और एक अकेला होता है। तो जो संयुक्त नेत्र होते हैं वो एक्टिव होते हैं और जो तीसरा नेत्र होता है जो बीच में पाया जाता है फेनेस्ट्रा नाम का रचना, वो क्या होता है? निष्क्रिय होता है। शरीर के पश्च भाग में एक आयताकार छिद्र पाया जाता है जिसको बोलते हैं ऑक्सीपिटियल फोरामेन, जो सिर की गुहा को शरीर की गुहा से जोड़ता है। जो सिर का गुहा होता है उसको शरीर की गुहा से जोड़ता है। सिर के निचले नुकले सिरे पर क्या पाया जाता है? अपेंडेजेस पाए जाते हैं जो मुख को घेरे रखते हैं, जिससे क्या होता है, सिर या मुख उपांग कहते हैं। भोजन को पकड़ने, मुख तक पहुंचाने और उसको खाने में सहायता करता है। अगर माउथ पार्ट्स देखेंगे इसका तिलचट्टे का, तो इसमें क्या पाया जाता है? मुखांग पाया जाता है। मुख होता है जिसकी सहायता से ये भोजन को कुतर कुतर कर खाता है, तब छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ कर खाता है। इसमें अलग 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 उपांग पाए जाते हैं जैसे कि लेब्रम। ये क्या होता है? ये रचना जो होता है मुख गुहा को सामने से ढका रहता है। जो मुख गुहा होता है उसको सामने से ढका रहता है, इस कारण इसको ऊपरी होठ भी कहा जाता है। ये एक सेंसरी सीट होता है, मतलब संवेदी सुख होता है। लेब्रम तथा मैंडिबल के जोड़ पर कुछ पेशियां पाई जाती है जिसको, जिनसे होठ को ऊपर नीचे किया जा सकता है। क्या किया जा सकता है? होठ को ऊपर नीचे किया जा सकता है। फिर है मैंडिबल। देखो अलग अलग पिक्चर में आपको दिखाया गया है। ये है लेबियम। इन संरचनाओं को आप अपने पुस्तक में देखते जाएंगे। फिर है मैंडिबल, यह शरीर के साथ बॉल एंड सॉकेट जॉइंट के द्वारा जुड़ा रहता है। मैंडिबल जो होता है वो किससे जुड़ा रहता है? सिर के साथ बॉल एंड सॉकेट जॉइंट के द्वारा जुड़ा रहता है और काइटिन का बना अखंडित गहरे भूरे रंग की रचना होती है। ये क्या होती है? काइटिन की बनी हुई गहरे और भूरे रंग की रचना होती है। इनकी भीतरी सतह क्या होती है? कोमल होती है, जो कि प्रोस्थितिका कहलाती है। इसके अंदर का भाग जो होता है वो कड़ा होता है। अंदर का भाग कैसा होता है? कड़ा होता है, जिस पर आरी के समान दांत पाए जाते हैं। जो अंदर का भाग होता है वो कड़ा होता है और इस पर आरी के समान दांत पाए जाते हैं। इनकी सहायता से तिलचट्टा अपने भोजन को कुतरता है। इसके साथ दो पेशियां एडक्टर तथा एबडक्टर जुड़ी होती है, जिसके संकुचन से मैंडिबल पृथक पृथक हो जाते हैं। क्या होता है? जिनके संकुचन से जब संकुचित होता है तो ये पृथक पृथक हो जाते हैं। फिर है फर्स्ट मैक्सिला। यहाँ पे देखो मैक्सिला के बारे में बात हुआ है, ये है मैक्सिला, ठीक है।
प्रथम मैक्सिला जो होता है वो सिर के दोनों पार्श्व पर, जो सिर है उसके दोनों पार्श्व मतलब साइड साइड पे, पार्श्व मतलब साइड होता है, वहाँ पे एक जोड़ी रचनाएं होती है जो तीन भागों की बनी होती है। इसको बोलते हैं प्रोपाइडाइट, प्रोटोपोडाइट, एंडोपोडाइट और एक्सोपोडाइट। जो पार्श्व में जो संरचना पाई जाती है उसको बोलते हैं प्रथम मैक्सिला, जो तीन भागों से मिलकर बनी होती है, प्रोटोपोडाइट, इंडोपोडाइट और एक्सोपोडाइट। प्रोटोपोडाइट जो होता है वो दो भाग कार्डो और स्टाइप्स का बना होता है। जो प्रोटोपोडाइट होता है वो किससे बना होता है, दो भागों से मिलकर बना होता है, जिसको बोलते हैं कार्डो और स्पाइट्स। कार्डो इसे सिर से जोड़ता है, है ना। कार्डो तथा स्टाइप्स जो होते हैं वो एक दूसरे से समकोण पर स्थित होते हैं। इस प्रकार का जी, अगर ये कार्डो है तो ये स्पाइस होगा, ठीक है। ये क्या होता है, समकोण पर यहाँ से पार्श्व रूप में जुड़ा है, ये है कार्डो और ये है स्पाइस, ठीक है। इंडोपोडाइट ये भी दो खंडों का बना होता है, लेस्निया तथा गैलिया, ये दोनों मुड़ी हुई रचनाएं हैं जिन पर कड़े बाल पाए जाते हैं। एक्सोपोडाइट जो होता है वो मैक्सिप्लिरिस, एक्सोपोडाइट जो होता है वो पांच खंडों का मिलकर बना होता है जिनके ऊपर कड़े बाल पाए जाते हैं। एक्सोपोडाइट जो होता है वो भोजन को पकड़ने और मुख में डालता है और एंडोपोडाइट भोजन को देखो पार्श्व में स्थित होता है। जो एक्सोपोडाइट होता है वो भोजन को पकड़ता है, फिर जो एंडोपोडाइट होता है वो भोजन को पकड़ने में सहायता करता है और प्रथम मैक्सिला भोजन को पकड़ने के बाद अलवा बुश की तरह एंटीना तथा प्रथम जोड़ी टांगों को साफ करने का भी काम करती है। अगर अलग-अलग संरचना देखेंगे इसमें तो क्या-क्या पाया जाता है, जैसा कि ये है मैक्सिला, मैक्सिला में समकोण पर क्या-क्या स्थित है, ये देखो, ये है आपका कार्डो और कार्डो के बाद ही ये एंडो जो है एक्सोपोडाइट, एंडोपोडाइट जो है ये पाया जाता है, है ना। ये है पेरिफेरल मैक्सिला, ये इसमें पाया जाता है ब्रूस, लखीना, गैलिया, और ये क्या पाया जाता है मैक्सिलरी पल्प। अगर इसका भी अलग-अलग संरचना देखेंगे तो ये है मैक्सिला, मैक्सिला में क्या-क्या पाया जाता है तो लेबियम मैक्सिला ये है अलग, मेंडाइलिबल जो है ये अलग, इसमें टीथ पाया जाता है, लेब्रम ऊपरी होठ पाया जाता है, क्लियर, ये सा, सामने पाया जाता है, हाइपोफेरिंग्स पाया जाता है एक ठो जिसमें सैलिवरी ग्लैंड होता है। फिर है द्वितीय मैक्सिला या लेबिलम। क्या है द्वितीय मैक्सिला या लेब्रम, जिसमें क्या होता है निचला होठ जो होता है उसे भी कहते हैं द्वितीय मैक्सिला। वास्तव में यह दो मैक्सिलाओं के मिलकर बन मिलकर बनता है, जिसमें से प्रथम मैक्सिला जो होता है वो पीछे मुख गुहा को अधर तल पर स्थित होता है और लेबियम जो होता है वो दो खंडों का बना होता है, प्री तथा पोस्ट मेटमम, मेटम मेंटम। जो लेबियम होता है ना वो दो ख, दो खंडों से मिलकर बना होता है, प्री तथा पोस्ट मेंटम। पोस्ट मेंटम एक बड़े मजबूत सब मेंटम तथा एक छोटे मेंटम का बना होता है, ठीक है। जो मेंटम होता है वो दो भागों से मिलकर बना होता है, लेबियम जो होता है वो दो खंडों से मिलकर बना होता है, प्री और पोस्ट मेंटम। अब पोस्ट मेंटम जो होता है वो भी क्या होता है, एक बड़ा होता है, मजबूत होता है तथा सब मेंटम और छोटे मेंटम का बना होता है। प्री मेंटम जो होता है वो दो विखंडीय जो विखंडीय बाल युक्त रचनाएं निकालता है। जो क्या प्रीमेंटम जो बोल रहा है वो क्या होता है, दो विखंडीय ना, जिसमें खंडन नहीं होता, बाल युक्त रचनाएं निकालता है, जिसे लेबियल पल्प कहते हैं। क्या बोलते हैं, लेबियल पल्प। ये देखो दो कड़ा बिना खंड वाला संरचना निकालता है, जिसको क्या बोलते हैं, लेबियल पल्प। क्लियर। प्रत्येक पल्प में उद्गम पर एक एक खंड स्थित होते हैं, जिन्हें पैल्पिजर कहते हैं। क्या बोलते हैं, पैल्पिजर। दोनों का उद्गम जहाँ पे होता है, जैसे कि ये देखो दोनों का उद्गम यहाँ पे हुआ है, ठीक है, ये दोनों का उद्गम कहाँ से हुआ है, ये यहाँ से हुआ है। और ये क्या होता है, इसको क्या बोलते हैं, पैल्पिजर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पैल्पिजर। प्रीमेंटम पर चार खंड और सधे होते हैं, जिनमें से भीतरी खंडों को ग्लोसा कहते हैं, बाहरी खंडों को पैराग्लोसा कहते हैं। जो प्रीमेंटम होता है उसमें चार खंड होते हैं, है ना। प्रीमेंटम में क्या होते हैं, चार खंड होते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, ग्लोसा, ग्लोसा कहते हैं और पैराग्लोसा कहते हैं, ठीक है। इन चार खंडों को सम्मिलित रूप से लिंगुला कहते हैं। ग्लोसा और पैराग्लोसा जो जुड़ा होता है, चार खंड सधे हुए होते हैं, उनमें से ग्लोसा और पैराग्लोसा बोलते हैं, और इन चार खंडों को सम्मिलित रूप से लिंगुला कहते हैं। क्या बोलते हैं, लिंगुला। लैम्बियम जो होता है एक स्पर्श संवेदनांग है। जो लैम्बियम है वो क्या है, स्पर्श संवेदनांग, मतलब अगर उसको टच करते हैं तो वो उसको संवेदना को ग्रहण करता है। जबकि लिंगुला जो है वो चर्वण के समय भोजन को बाहर जाने से रोकता है, मतलब जब चबाते रहते हैं तब जो लिंगुला है वो क्या करता है, भोजन जो है उसको बाहर जाने से रोकता है। फिर है हाइपोफेरिंग्स। हाइपोफेरिंग्स क्या होता है, यह लेबियम के सामने तथा प्रथम मैक्सिला के बीच स्थित उंगली के समान रचना होती है। अभी हम लोगों ने देखा था, थोड़ा पिक्चर जो है वो ऊपर नीचे दिखाया गया है, आप इसको अपने बुक से सही प्लेस पर रख के पढ़ सकते हैं ना। ये है हाइपोफेरिंग्स, देखो उंगली के समान रचना है, सैलिवरी डक्ट पाया जाता है, इसमें क्या पाया जाता है, सैलिवरी डक्ट। लेबियम के सामने तथा प्रथम मैक्सिला के बीच में होता है, इसे जिह्वा भी बोल सकते हैं। इसमें सैलिवरी ग्लैंड खुलता है। लेबियम के प्रतिपृष्ठ सतह पर आहार नाल के उद्गम की भीतरी दीवार, जो लेबियम का प्रतिपृष्ठ सतह होता है, है ना, उसमें क्या होता है, आहार नाल जो होता है, आहार नाल का जहाँ पे उद्गम होता है उसकी भीतरी दीवार पर क्या पाया जाता है, एपीफेरिंग्स पाया जाता है। नम्र या जीवा के समान ही है। या मुख गुहा में भोजन को इधर उधर करके, मुख गुहा में जो जीभ होता है वो क्या करता है, मुख गुहा में भोजन को इधर उधर करता है और लार मिलाने का कार्य करता है। इसके ऊपरी सिरे पर एक संवेदी सुख भी पाया जाता है। इनका जो ऊपरी सिरा होता है उसमें संवेदी सुख भी पाया जाता है। फिर है दूसरा भाग, पहला भाग तो हो गया सिर, सिर के बारे में हम लोगों ने इतना जाना, इतना पढ़ा। उसके बाद है वक्ष, थोरेक्स। सिर जो के पीछे का भाग जो होता है उधर के आगे स्थित होता है। यह भाग तीन भागों में बांटा गया है, अग्रथोरेक्स है ना, अग्रथोरेक्स, मध्य थोरेक्स। अग्रथोरेक्स जो होता है यह वक्ष का सबसे अगला पाद, इसमें क्या होता है, जो सामने के जो पैर होते हैं वो लगे होते हैं। मध्य थोरेक्स है फिर ये मध्य का भाग होता है, इसमें टांगे होते हैं, और जो ये बड़ा भाग होता है जो मध्य थोरेक्स होता है वो शरीर के तिलचट्टे के शरीर के कॉकरोच के शरीर का बड़ा भाग होता है, जिसके अधर तल पर एक जोड़ा छोटा भाग है जिसे आधा सतह पर एक जोड़ी पृष्ठ तथा एक पृष्ठ सतह पर एक जोड़ी पंख पाया जाता है। फिर है पश्च थोरेक्स, या पिछला भाग बड़ा भाग है जिसके अधर सतह पर एक जोड़ी पश्च पाद तथा पृष्ठ सतह पर एक जोड़ा पंख पाए जाते हैं। क्या पाया जाता है? यह पिछला बड़ा भाग है जिसके अधर सतह पर एक जोड़ी पश्च पाद पाया जाता है और पृष्ठ सतह पर पीछे के भाग पर एक जोड़ा पृष्ठ पश्च पंख पाए जाते हैं। फिर लेग्स, टांगे, तिलचट्टे में तीन जोड़ी टांगे पाई जाती है, इस कारण इसे हेक्सापोडा भी कहते हैं। तिलचट्टों में टांगों की संख्या कितनी होती है? थ्री पेयर्स होती है, ठीक है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? हेक्सापोडा कहते हैं। प्रत्येक हेक्सा मतलब हो गया छः, छः टांग पाया जाता है मतलब थ्री पेयर, इसलिए इसको हेक्सापोडा कहते हैं। प्रत्येक जो टांग होता है मतलब जो प्रत्येक पैर होता है वो पांच खंडों का बना होता है। कौन कौन सा पांच खंड होता है? कोक्सा, ट्रोकेंटर, फीमर, टीबिया और टार्सस। ये क्या होता है? टार्सस जो भाग होता है यह सबसे अंतिम भाग है जो फिर से पांच खंडों का बना होता है। मतलब अगर एक टांग की बात करेंगे तो पांच खंड होते हैं, उसमें से पांच भाग हो गए, ठीक है। तो जो सबसे अंतिम भाग जो होता है ये टार्सस जिसको बोल सकते हैं, ये क्या होता है? ये भी छोटे छोटे भागों से मिलकर बना होता है, छोटे छोटे पांच भागों से मिलकर बना होता है, जिसको क्या बोलते हैं? पोडोमियर्स। क्या बोलते हैं? पोडोमियर्स। प्रत्येक पोडोमियर्स पर छोटे छोटे कड़े बाल पाए जाते हैं। पोडोमियर्स की निचली सतह पर गद्दियां पाई जाती है जिन्हें पेलेंटू, प्लेंटुली कहते हैं। टार्सस का अंतिम पोडोमियर जो होता है प्रीटरस कहलाता है। दो पर दो कमान की भांति मुड़े पंजे पाए जाते हैं, इसमें मुड़े पंजे पाए जाते हैं। दोनों पंजों के बीच में क्या पाया जाता है? एरिलियम पाया जाता है और प्लचिलस पाया जाता है, पल्चिलस पाया जाता है, है ना। खुदरी जगह पर चलने के लिए कांटे तथा चिकनी जगह पर चलने के लिए एरोलियम गद्दियाँ सहायक होती है। कॉकरोच के जो पैर होते हैं मतलब तलवे जो होते हैं उसमें क्या पाया जाता है? कांटे वाले मतलब जगह जहाँ पे होता है, रफ जगह जो होता है वहां पर चलने के लिए कांटे पाए जाते हैं और चिकनी जगह पर चलने के लिए एरोलियम गद्दियाँ पाई जाती है। ये देखो ये क्या बोला है? कोक्सा। ये जो टांग है वो पांच भागों में बांटा है, कोक्सा, फिर ट्रोकोएंटर, फीमर, ट्रोकोहेंटर, टीबिया और टार्सस। फिर टार्सस को पांच भागों में बांटा गया जिसको प्लेंटुली क्लॉज बोलते, यहाँ पे क्लॉज पाया जाता है, क्लियर। और ये है तो टीबिया, क्लॉ और एंड्रोलियम, ठीक।
अगर पंख देखेंगे तो इसमें एक जोड़ी पंख पाया जाता है, मतलब पंखों की संख्या दो होती है। पहला दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं मतलब चार होती है पंखों की संख्या। पहला जोड़ा होता है अग्र तथा दूसरा जोड़ा दूसरा पंख कहलाता है, ठीक। पंख का अग्र भाग जो होता है, सामने का भाग जो होता है वो कड़ा होता है, मोटा होता है, चमड़े नुमा होता है, ठीक है। और पश्च पंख जो होता है वो ढके रहता है, जिसे इलिट्रा कहते हैं। उदर को भी ढके रहता है, ये क्या करता है, जो उसका उदर होता है उसको भी ढके रहता है। पश्च पंख पतला, कोमल तथा बड़े और क्यूटिकल दोहरी स्तर का बना होता है। ये सिकुड़े होने के कारण विश्रामावस्था में इलिट्रा द्वारा ढके होते हैं। किसके द्वारा ढका होता है? इलिट्रा के द्वारा। पंखों की रचना अत्यंत सरल होती है। प्रत्येक पंख दो स्तरों का बना होता है, जिसमें पतली पतली सिराएं पाई जाती है, वेंस फैली रहती है। ये सिराएं क्या होती है? शाखान्वित होती है, जो कभी भी सीरा जाल नहीं बनाती है। शाखा में बटी होती है, सीरा जाल नहीं बनाती है। वास्तव में रुधिर गुहा की प्रसार होती है। शिशु अवस्था में अगर देखेंगे तो देह गुह्य द्रव भरा होता है, लेकिन वयस्क होने पर यह द्रव सूख जाता है। प्रत्येक सिरा और नलिका में एक ट्रैकिया पाया जाता है और तंत्रिका भी पाई जाती है। सिराएं या नलिकाएं जो होती है पंखों को दृढ़ता प्रदान करती है। जो सिरा होती है या फिर नलिकाएं जो होती है वो पंखों को क्या देती है? दृढ़ता प्रदान करती है। पंखों को चलाने के लिए पेशियों के दो समूह भी पाए जाते हैं। When fold nerves nerves जिसको बोल सकते हैं, इस प्रकार के इनके पंखों की संरचना होती है। वो होता है पहला वाला पंख होगा, ये होगा दूसरा बड़ा पंख होगा, ठीक है। अगर आप देखते हैं एब्डोमेन, उदर एब्डोमेन, यह शरीर का अंतिम और सबसे बड़ा भाग होता है। यह वक्ष की अपेक्षा चौड़ा तथा चपटा होता है। पीछे का भाग देखना आप कॉकरोच का सबसे पीछे का वो कैसा होता है, बड़ा होता है और चपटा होता है। भ्रूण काल में अगर देखेंगे तो 11 तथा वयस्क में 10 खंडों का, जब अगर बच्चा भ्रूण काल में होता है तो इनमें 11 खंड पाए जाते हैं एब्डोमेन में, और अगर इसमें देखेंगे नॉर्मली तो 10 खंडों का बना होता है। इसकी पृष्ठ सतह पर क्या पाए जाते हैं, एक जोड़ी स्पाइकल्स पाए जाते हैं। दसवां खंड नुकीला तथा द्विपालित होता है, मतलब दसवां खंड कैसा होता है, ऐसा इस प्रकार का होता है, जिसके ठीक नीचे गुदा लूम पाया जाता है। ये है छः सात आठ नौ दस, इस प्रकार का होता है, द्विपालित होता है। इसमें एनल स्टाइल पाया जाता है, है ना। सिक्स्थ वाले को क्या बोलते हैं, ये इनका नाम, इनके खंडों का नाम। प्रत्येक लूम का पिछला सिरा क्या होता है, नुकीला होता है। यह ध्वनि उद्दीपकों को ग्रहण करता है। इसका जो पिछला लूम होता है। नर तिलचट्टे के अंतिम खंड में एक जोड़ी गुदा कंटिकाएं एनल स्टाइल पाई जाती है, लेकिन मादा में ये कंटिकाएं क्या होती है, अनुपस्थित होती है। अगर इसका कंकाल तंत्र देखेंगे तो कॉकरोच का जो कंकाल तंत्र होता है वो काइटिन का बना हुआ अंतः कंकाल होता है। यह कठोर होता है और पट्टियों के रूप में पाई जाता है, जिसको क्या बोलते हैं, इसके स्क्लेराइट। क्या बोलते हैं, स्क्लेराइट। यह स्क्लेराइट भी जो होता है वो तीन भागों का बना होता है। पश्च भाग को, पृष्ठ भागों को बोलेंगे टर्गम, पृष्ठ जो पृष्ठ वाला भाग होता है उसको बोलते हैं टर्गम, अर्धर जो भाग होता है उसको बोलते हैं टर्गम, और पार्श्व भाग को बोलते हैं प्लूरॉन। क्या बोलते हैं, अधर भाग को स्टर्नम, पश्च पृष्ठ भाग को टर्गट और पार्श्व भाग को प्लूरान कहा जाता है। ये देखो टलग्रम है ना, और क्या बोला था, पृष्ठ, पृष्ठ भाग को, पृष्ठ भाग को टर्गम, अधर भाग को स्टर्नम और पार्श्व भाग को प्लूरान। सिर का बाह्य कंकाल देखेंगे तो कई टुकड़ों का बना होता है। जो सिर होता है उसका बाह्य कंकाल जो होता है वो बहुत सारे टुकड़ों का बना होता है, जिन्हें एक साथ क्या बोलते हैं, हेड कैप्सूल कहते हैं। हेड कैप्सूल में एक एपिक्रीमिया, लेब्रम और जीना आते हैं। गर्दन का जो बाह्य कंकाल होता है, गर्दन में जो बाह्य कंकाल पाया जाता है उसमें दो पृष्ठ होते हैं, दो पार्श्व तथा दो अधर स्क्लेराइड्स होते हैं। वक्ष में पाए जाने वाला जो टर्गम होता है स्क्लेराइड्स नोट्स भी कहते हैं। प्रोथोरेक्स का नोटम, प्रोनेटम, मीजोथेरेक्स, मीजोनोटम तथा मेटाथोरेक्स का मेटानोटम कहलाता है। उधर का जो दसवें खंड का टर्गम जो होता है वो दो पालियों का बना होता है, हम लोगों को पहले ही पता है। तो इसके नीचे गुजा, गुदा होता है जिसको क्या बोलते हैं, एपिप्रोटक्स बोलते हैं, तथा अधर भाग में हाइपोप्रोक्ट तथा पार्श्व भाग में पैराप्रोक्ट से घिरा होता है। अगर इसका एनाटॉमी देखेंगे तो इसका पूरा शरीर जो होता है वो क्यूटिकल से बाह्य कंकाल बना होता है। क्यूटिकल जो होता है आहार नाल के अग्र तथा पश्च भाग को बनाता है। अगर इसका जनन छिद्र देखेंगे तो अस्तर होता है क्यूटिकल का स्वाद जो होता है सेल द्वारा होता है, उत्पत्ति कहाँ से होता है, सेल के माध्यम से होता है, जिसका बाह्य त्वचा बन जाता है। क्यूटिकल में कुंडलित स्कल नाल पाया जाता है। अगर कॉकरोच का देह गुहा देखेंगे, बॉडी कैविटी, तो कैसा होता है, प्रमुही होता है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, क्रेकेमाइट, क्रेकीमाइट बोलते, क्रेकीमैट बोलते हैं। यद्यपि इसमें वास्तविक प्रमुहा, प्रगुहा जो होता है, मतलब देह गुहा जो होता है वो अमीबीय अवस्था में होता है। कहाँ होता है, अमीबीय अवस्था में होता है। वयस्क अवस्था में या छोटे गुहा के रूप में केवल जनदों तक ही सीमित रह जाता है। अगर इसका गुहा देखेंगे तो ये सिर्फ जनदों तक ही सीमित रह जाता है। वह अतः आर्थ्रोपोड्स जो जंतु होते हैं, आर्थ्रोपोडा संघ के जो जंतु होते हैं उसमें वास्तविक प्रमुख गुहा जो होते हैं केवल जनन अंगों में स्थित होता है। वयस्क कॉकरोच की देह गुहा जो होती है वो औसोडले की उपकला से स्तरित नहीं होती है। किससे स्तरित नहीं होती है? औसोडोला के उपगुहा से। यह उत्तक जो होता है वो द्रव एवं रक्त के भरे पात्रों को समेकन से बनी होती है। जो इसका गुहा होता है वो कैसा होता है, उत्तक जो होता है वो द्रव एवं रक्त के भरे पात्रों के समेकन से बनी होती है, जुड़ने से, अतः इसे रुधिर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रुधिर भी कहा जाता है। ये है देह गुहा, ठीक है, बॉडी कैविटी। उसके बाद है डाइजेस्टिव सिस्टम। अगर कॉकरोच में डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करते हैं तो आहार नाल और इससे संबंधित अंग होते हैं। कॉकरोच में आहार नाल भी पाया जाता है और उससे संबंधित अनेक अंग भी होते हैं जो कि भोजन को अंतर्ग्रहण करता है, पाचन करता है, अवशोषण करता है और उत्सर्जन करने का भी कार्य करता है। अगर आहार नाल की लंबाई देखेंगे तो कॉकरोच में छः से सात सेंटीमीटर की पाई जाती है, जो पश्च कॉकरोच के पश्च एलिमेंट्री कैनाल पहला देखते हैं कॉकरोच का एलिमेंट्री कैनाल। क्या है? कॉकरोच का एलिमेंट्री कैनाल। कॉकरोच का अगर आहार नाल देखेंगे तो कुंडलित होता है, असमान व्यास वाला होता है, कुंडलन होता है, ऐसे ऐसे किस घुमा हुआ होता है, असमान व्यास का होता है, कहीं पे मोटा होता है, कहीं पे पतला होता है। और क्या होता है, नाला का रचना होता है, नाली के जैसा समान रचना होता है, जिसको क्या बोलते हैं, फॉरेगट बोलते हैं। और स्टोडियम, मिडगट और क्या बोलते हैं इसको, फॉरगट या फिर स्टोमोडियम बोलते हैं। स्टोमोडियम तथा मध्य भाग को जो होता है, ऊपर का जो भाग होता है उसको क्या बोलते हैं, स्टोमोडियम बोलते हैं। मध्य का जो भाग होता है उसको क्या बोलते हैं, मीटगट बोलते हैं, इसको बोलते हैं स्टोमोडियम। और जो बाह्य भाग होता है मतलब अंतांग्र भाग होगा या फिर पश्चांत्र भाग होगा, इसको क्या बोलेंगे, प्रोक्टोडियम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पश्च का जो भाग होता है उसको क्या बोलते हैं, प्रोक्टोडियम बोलते हैं। फॉरगट जो होता है इसकी उत्पत्ति किसके द्वारा हुई है, एक्टोडर्म की द्वारा हुई है, एक्टोडर्म से हुई है तथा भीतरी भाग में क्यूटिकल का स्तर पाया जाता है। बाह्य चर्मी उपकला बाहर की ओर से, बाह्य चर्म का जो उपकला होता है वो बाहर की ओर से क्रमशः अनुदैर्ध्य लॉन्गिट्यूडनल एवं वर्तुल पेशियों से आवंटित होती है। कैसी होती है, वर्तुल पेशियां जो होती है इस प्रकार की उससे आवंटित होती है। अग्रांत के अंतर्गत मुख व पूर्व मुख गुहा एवं मुख ग्रसनी ग्रास नली पाया जाता है। क्या क्या पाया जाता है, अगर इसके अग्रभाग में देखेंगे तो मुख पाया जाता है, पूर्व मुख गुहिका होती है, ग्रसनी होती है, ग्रास नली होती है, है ना, ये सारी चीजें पाई जाती है। ग्रसनी का कार्य क्या होता है, भोजन को प्राप्त करके ग्रास नली को पहुंचाना, ठीक है, जो भोजन को क्रमानुकंचन गतियों द्वारा अन्नकूट में भेजती है। क्या भेजती है, अन्नकूट जो होता है उसमें भेजती है। ग्रसनी का कार्य क्या होता है, जो भोजन आता है उसको पकड़ना और भोजन को ग्रास नली तक पहुंचाना। तो जो ग्रास नली होता है, ग्रास नली में क्या होता है, क्रमानुकंचन गति होती है और क्रमानुकंचन गति होने के बाद क्या करता है, वो अन्नकूट में भेजता है, जहां से भोजन संग्रहित होता है। अन्नकूट जो होता है वहां पे भोजन का स्टोरेज का कार्य होता है। जो ग्रहणी जो होता है, है ना, इसको बोलेंगे ग्रहणी का कार्य जो होता है वो भोजन को पीसता है। ग्रहणी जो क्या करता है, भोजन को पीसता है। फिर ग्रहणी जो होता है उसकी उपकला क्या होती है, छह अनुदैर्ध्य वलनों में वलनित होती है। छह अनुदैर्ध्य ग्रहणी जो होता है वो इस प्रकार का पाया जाता है और इसमें क्या होता है, अनुदैर्ध्य वलनों में बटा होता है। इन वलनों पर क्यूटिकल की मोटी परत स्थापित होती है, अतः यह वलन जो होते हैं वो दांत के समान रचना कार्य करते हैं, इस प्रकार का होता है। ये दांतों के समान रचना का कार्य करते हैं। अगर ग्रहणी का सबसे बाहर भाग देखेंगे तो वर्तुल पेशियों का मोटा आवरण पाया जाता है। अग्रांत की उपकला जो होती है वो जोड़ पर मध्यांत के के अग्रभाग के अंदर धंसकर मुख पट मुख पथ कपाट का निर्माण करती है। कपाट जो होता है भोजन को मध्यांत्र से अग्रांत में वापस आने से रोकता है। जब मध्य में भोजन पथ पहुंच जाता है तो वहां से अग्रांत में आने के लिए भोजन को रोकता है। ये है देखो, अगर पूरा इसका आहार नाल देखेंगे तो ये है ब्रेन। अगर इसका बॉडी पार्ट्स ये देखो ब्रेन है, ब्रेन से क्या है, ओइसोफेगस कार्पस एल्टनम, यहाँ पे पाया जाता है सैलिवरी ग्लैंड, गुच्छे के जैसा होता है। फिर है crop visceral ganglion, hepatic area, gizzard पाया जाता है। देखो यहाँ गिजार्ड है जो कहाँ पाया जाता है, गिजार्ड जो होता है वो अन्नपुट के नीचे पाया जाता है, हम लोगों ने पढ़ा। फिर होता है मिसेंटेरॉन, फिर होता है रेक्टम, रेक्टम के बाद है पेपिली और टेंथ टैरगम पाया जाता है, वहाँ पे पाया जाता है क्या, इलियम कोलॉन पाया जाता है, मेल्फिगियन ट्यूब्स पाया जाता है, ट्यूबल्स पाए जाते हैं। ये अगर इसका लॉन्गिट्यूडनल ग्रोव देखेंगे तो ये छः तो दांत के नुमा प्रवर्ध निकला होता है ग्रहणी में, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अगर मीट गट की बात करते हैं, है ना, तो मीट गट क्या होता है, ये एंडोडर्म से उत्पन्न होता है। मीट गट जो होता है आहार नाल का, वो कहाँ से उत्पन्न होता है, एंडोडर्म से उत्पन्न होता है। इसमें क्यूटिकल का लेयर नहीं पाया जाता है। इसको एंडोडर्म की उपकला से बाहर की ओर से क्रमतः वर्तुल और अनुदैर्ध्य पेशियों के माध्यम से आवरणित होती है, है ना। क्या होता है, ढका होता है कि किस पेशियों से, वर्तुल और अनुदैर्ध्य पेशियों से ढका होता है। मध्यांत्र के अगले सिरे में आठ पतली लंबी खोखली अंधनलिका निकलती है, जिसे हेपेटिक सीरा कहते हैं। मध्यान्ह के अगले सिरे से क्या निकलती है, आठ पतली लंबी और खोखली अंध नाल निकलती है। क्या होता है इसको, क्या बोलते हैं, हिपैटिक सीर एरिया बोलते हैं। ये है देखो one two three four five six seven eight, अंधनाल बोलते हैं इसको, बोलते हैं हिपैटिक एरिया बोलते हैं। क्लियर। सीका, हेपेटिक सीका कहते हैं। मध्यान्ह के अग्र सिरे पर उपकला में झिल्ली में स्रावण करती है, जिसे क्या बोलते हैं, पेरिट्रॉफिक झिल्ली कहते हैं। अगर मध्यान्ह की उपकला को यांत्रिक सुरक्षा प्रदान करती है, मध्यान्ह के पश्च सिरे से लगभग 60 से 150 पीले धागे के समान अंध नलिकाएं निकलती है जो देह गुहा से फैली रहती है। इसे क्या बोलते हैं, मेलिफिगियन नलिकाएं कहते हैं, मेलिफिगियन ट्यूबल्स कहते हैं। मध्यांत उपकला से यांत्रिक सुरक्षा प्रदान करती है, जो मध्यांत होती है वो उपकला को क्या करती है, यांत्रिक सुरक्षा प्रदान करती है। और जो इसके पश्च सिरे होते हैं वहां से लगभग मध्यांत के पश्च सिरा जो होता है वहां से साठ से एक सौ पचास की संख्या में लगभग सकरा धागे के समान संरचनाएं निकलती है, नलिकाएं निकलती है, अंधनाल होती है, इसको देह गुहा में फैली रहती है, जिसे क्या बोलते हैं, मेल्फेगियन नलिकाएं कहते हैं। ये उत्सर्जन का भी कार्य करती हैं। अब देखते हैं पश्चांत, इसकी उत्पत्ति भी अग्रांत के समान ही एक्टोडर्मल से हुई है। इसमें क्यूटिकल का आवरण पाया जाता है और इसमें तीन भाग होते हैं, क्षुद्रांत, लीलम, एलम, कोलोन और रेक्टम, ठीक है। इल, इलियम जो होता है, इलियम जो होता है ये सकरा और छोटा नली होता है जो एक अवरोधनी के रूप में कार्य करता है। कोलन जो होता है मोटा और कुंडलित होता है और जो रेक्टम होता है सबसे पीछा भाग होता है, अंडा अंड अंडाकार का कोष होता है। मलाशय गुदा द्वार द्वारा बाहर में खुलता है और मलाशय की जो उपकला होती है अंदर से छह अनुदैर्ध्य मलाशयी गद्दियों में वलयित हो जाती है। अब देखते हैं इसका अगर सैलिवरी ग्लैंड, सैलिवरी ग्लैंड जो होता है वो अवक्ष भाग में क्रॉप के दोनों ओर एक एक लार ग्रंथि पाई जाती है। यहाँ पे हम लोगों ने पिक्चर देखा, यहाँ पे क्रॉप जो है उसके पास एक गुच्छे के रूप में पाया जाता है क्रॉप के पास, ठीक है। ये द्विपालवित होती है, पत्तीनुमा ग्रंथिल भाग होती है, अंडाकार होती है, है ना। दोनों तरफ की लार ग्रंथियां एवं आशयों से निकलकर वाहिकाएं मिलकर अग्रवाही लार डक्ट बनाती है, लार नाल बनाती है, जिसको हाइपोफेरिंग्स के अग्रभाग से पर पूर्व मुख गुहा के द्वारा खुलता है। पोषण जो अगर देखेंगे तो जो कॉकरोच होते हैं वो ओमनीवोरस होते हैं, सर्वाहारी होते हैं। ये भोजन में शक्कर, रोटी, पनीर, छिली, पनीर, मछली, मांस, चमड़ा सब खा जाते हैं, ठीक है, इसलिए इसको ओमनीवोरस बोलते हैं। ये आपका सैलिवरी ग्लैंड का पिक्चर। अगर इंगेशन देखते हैं इसका, भोजन को ग्रहण कैसे करता है, तो एंटीना के माध्यम से ढूंढता है, फिर संवेदी अंगों में आता है, फिर भोजन को ग्रहण करता है, जो कहाँ जाता है, ओरल अपेंडेजेस में जाता है। ओरल अपेंडेजेस में जाने के बाद लार मिलता है, लार मिलने के साथ जो भोजन होता है वो गीला हो जाता है और गीला होने के बाद भोजन को मैंडिबल में तोड़ने का कार्य करता है, ठीक है। उसके बाद जो टूट जाता है भोजन उसको मुख में ढकेल देता है। अब यहाँ से स्टार्ट होता है पाचन, डाइजेशन। इसमें क्या होता है, स्रावित जो लार मिला हुआ वाला भोजन होता है जिसमें पाचन एंजाइम जैसे कि एमाइलेज, प्रोटीएज, सेल्यूलेज पाए जाते हैं, वो भोजन को पचाने का कार्य करते हैं। बड़ी मात्रा में पाचन की क्रिया कहाँ पे होती है, मीट गट में शुरू होती है। मीट गट में तो पहले, उससे पहले तो स्टार्ट हो जाता है, लेकिन बहुत ज़्यादा भोजन का पाचन कहाँ पे होता है, मीट गट में होता है, जहाँ पाचन एंजाइम क्या करते हैं, हिपैटिक एसिका द्वारा स्रावित किए जाते हैं, जिसमें से एमाइलेज, माइल एंजाइम जो होते हैं amylase, protease, cellulase, peptidase, lipase, maltase, lactose आदि जो होते हैं, और कुछ एंजाइम जो होते हैं क्रॉप के पिछले भागों में पहुंचकर भोजन को मुलायम कर देते हैं और उसको पचाने का कार्य करते हैं। इस प्रकार जो भोजन जो पच जाता है मध्यांतर में, वो अंत भाग में जाता है और अपच भोजन मलाशयी ग्रंथियों के द्वारा, रेक्टल ग्लैंड के द्वारा शरीर से बाहर कर दिया जाता है गोलियों के रूप में। इसका अगर रक्त परिसंचरण देखेंगे, ब्लड वेस्कुलर सिस्टम देखेंगे, तो कॉकरोच में खुले प्रकार का रक्त संचरण पाया जाता है। देखो ब्लड जो सर्कुलेशन सिस्टम होता है या वेस्कुलर सिस्टम होता है दो प्रकार का होता है, ओपन और क्लोज। तो इसमें ओपन प्रकार का ब्लड सर्कुलेटर सिस्टम पाया जाता है जो अल्प विकसित होता है। इसकी जो रक्त वाहिनियाँ होती है अल्प विकसित होती है, जो क्या करता है, सीधे संपर्क में होता है और स्वतंत्र रूप से रक्त को परिसंचरित होता रहता है। इसमें एरोटा पाया जाता है जो हृदय से जुड़ा रहता है। कॉकरोच का जो रंग हो, जो कॉकरोच के रक्त का ब्लड का जो रंग होता है वो रंगहीन होता है। इसमें हीमोलिम्फ कहते हैं, इसमें हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता, इसलिए इसका रंग अलग का मतलब जो रेड कलर का नहीं होता है। इसमें रंगहीन प्लाज्मा तथा अनेक कणिकाएं होती है जिसे क्या बोलते हैं, हीमोसाइट्स कहते हैं। हीमोसाइट्स भी क्या होता है, रंगहीन होता है। ये सब क्या करते हैं, भक्षिकाओं का कार्य करते हैं, जितने भी फॉरेन मटेरियल से आते हैं उनको खाने का कार्य करते हैं। और ये जो रक्त होते हैं वो घाव व चोटों को भरने और भरने वरने का भी कार्य करते हैं, ठीक है। कॉकरोच का जो रक्त होता है उसमें श्वसन वर्णकों का अभाव होता है। हीमोसिल जो होता है वो तीन कक्षकों में बटा होता है। हीमोसिल में जैसे है कि पेरिकार्डियल कोटर, फिर है पेरी विसरल कोटर, ये पेरी तरंग नहीं होगा ना, पेरी विसरल साइनस बोलेंगे तथा परितंत्रिकीय कोटर पेरी न्यूरल साइनस पाया जाता है। इसमें दो जो जनक जो होते हैं वो दो छिद्रों में खुलते हैं, जैसे पृष्ठ तंतुपट डोर्सल डायाफ्राम तथा अधर तंतुपट वेंट्रल डायफ्राम कहते हैं। पृष्ठ तंतुपट जो होता है बारह जोड़ी शंक्वाकार पेशियों द्वारा जुड़ा होता है। ये पेशियां जो होते हैं वो टांगों से जुड़े रहते हैं, जो पेरिकार्डियल साइनस में एक लंबी नलिका पृष्ठ वाहिनी के माध्यम से जुड़ती है। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? हृदय और महाधमनी। हृदय में कीप आकार की तेरह कक्ष होते हैं। कॉकरोच में प्रत्येक एक एक कक्ष उपस्थित होता है। प्रत्येक में अगले कक्ष में नीलई कपाट द्वारा खुलता है और प्रत्येक कक्ष में ऑस्टिया नामक एक जोड़ी छिद्र भी पाई जाती है। अगर इसका रेस्पिरेटरी सिस्टम देखेंगे तो इसमें श्वसन वर्णक जो रक्त होता है उसमें श्वसन वर्णक का अभाव होता है, इसलिए परिवहन के लिए चमकीली पारदर्शक और शाखान्वित रचना जो होती है ट्रैकिड्स ये होती है। इनके पाँवों में स्थित दस जोड़ी दरारनुमा छिद्र जो होते हैं वो श्वास रंध्र में जाके जुड़ते हैं। श्वास रंध्रों के कपाटीय दरार होते हैं। प्रथम वक्षीय तथा प्रथम उदरीय श्वास रंध्र सदैव खुले रहते हैं, जबकि अन्य श्वास रंध्र जो होते हैं वो ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ने पर ही खुलते हैं। ये हवा को छानने का कार्य करता है। इसमें उपस्थित संवेदी रोम जो होते हैं वो आंतरिक सी ओ टू की मात्रा का नियमन करते हैं। एट्रीमियम जो होता है, एट्रियम जो होता है एक लंबी ट्रैकिया नाल में खुलता है। इस नाल को क्या बोलते हैं? प्रकाशग्राही अंग या नेत्र। अब देखते हैं प्रकाश, ये है रेस्पिरेटरी ऑर्गन। फिर नेक्स्ट है आपका प्रकाशग्राही अंग या नेत्र। ये क्या होता है? इसके जो नेत्र होते हैं सरल होते हैं और संयुक्त होते हैं। एक जो होता है वो निष्क्रिय होता है ना। सरल नेत्र क्या होते हैं? कॉकरोच के प्रत्येक श्रृंगिका के आधार पर एक छोटी प्याली के आकार का सरल नेत्र होता है। सरल नेत्र में प्रकाश ग्रहण करने की क्षमता होती है, किंतु प्रतिबिंब बनाने की क्षमता नहीं होती। वो लाइट को ग्रहण तो करता है लेकिन उसका दृश्य बनाना उसके वर्क में नहीं आता, ठीक है। फिर संयुक्त नेत्र है। सिर के पृष्ठ भाग पर एक जोड़ी बड़े वृत्ताकार संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं। प्रयुक्त संयुक्त नेत्र लगभग 2000 दृष्टि इकाइयों का बना होता है, जिसे क्या बोलते हैं? नेत्रांशक और ओमेडियम कहते हैं। ये है आपका नेत्र।
है ना। प्रत्येक नेत्रांशक जो होते हैं सबसे बाहर की तरफ पारदर्शी और क्यूटिकल का बना उभयोतल कॉर्निया होता है जो लेंस का कार्य करता है। यह कॉर्निया जो होता है षट्भुजीय फेसेट रूप में नेत्र की तरफ पर दिखाई देता है। कॉर्निया जिन कोशिकाओं के नीचे होता है, रचना होती क्रिस्टलीय शंकु होते हैं, ठीक है। इन शंकु में छड़ाकार रचनाएं पाई जाती है जिसे क्या बोलते हैं, जिसेरडोम कहते हैं। जिस डोम को चारों ओर से स्रावित करने वाली रेटिनल कोशिकाएं पाई जाती है। इसका जो आवरण होता है पृथक होता है। पृथक रंग वाले रंग आवरण को आइरिस रंग आवरण कहते हैं, ठीक है। इनको क्या बोलते हैं, रेप्डोम को पृथक करने वाले रंग आवरण को कोरिटिनल रंग आवरण कहते हैं। नेत्रांशक का बाहरी क्रिस्टली शंकु वाला भाग जो होता है प्रकाश किरणों को केंद्रित करता है, अतः इसे फोकसिंग या डाइऑट्रिक भाग कहते हैं। जबकि भीतरी हेप्डोम वाला भाग जो होता है वस्तु के प्रतिबिंब को ग्रहण करता है, अतः इसे संवेदी भाग भी कहते हैं। अगर इसका मोज़ेक दृष्टि देखेंगे, मोज़ाइक विजन देखेंगे तो ये क्या होता है, संयुक्त नेत्र में वस्तु का बिंब जो होता है वो छोटे-छोटे टुकड़ों में मिलकर बनता है, है ना। उसमें क्या होता है, एक टुकड़े के समान बिंब का प्रत्येक भाग बनता है। इस प्रकार देखने की प्रणाली को मोज़ेक दृष्टि कहते हैं। छोटा-छोटा टुकड़ों में बना होता है, ठीक। अब इसका एक्सक्रिएटरी सिस्टम देखते हैं। उत्सर्जन सिस्टम कॉकरोच का you uricotelic प्राणी है जिसमें मुख्य नाइट्रोजनी पदार्थ जैसे कि यूरिक एसिड, इसमें उत्सर्जी पदार्थ के रूप में घुलनशील पोटेशियम यूरेट होता है जो कि हीमोलिम्फ में छोड़ दिया जाता है, जिसे मेल्फिगियन नलिकाओं में स्थित ग्रंथिल कोशिकाओं द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है। मस्तिष्क रिंग तथा तंत्रिका रज्जु भी आते हैं। इसके अगर केंद्रीय अब तंत्रिका तंत्र देखेंगे तो मस्तिष्क रिंग और तंत्रिका रज्जु आते हैं। मस्तिष्क रिंग देखेंगे तो मस्तिष्क रिंग में इसमें पृष्ठ भाग में एक बड़ा द्विपालित पिंड होता है जिसे अधिग्रसिका गुच्छा अथवा मस्तिष्क कहते हैं। अधर तल पर ग्रसिका के नीचे अधोग्रसिका गुच्छिका होती है। दोनों गुच्छिका जो होते हैं आपस में परिग्रसिका संयोजक द्वारा जुड़े रहते हैं। फिर है नर्व कॉर्ड तंत्रिका रज्जु, ये अधोग्रसिका गुच्छा से निकलकर शरीर के मध्य उदर रेखा से होती हुई उदर के सातवें खंड तक जाती है। पांचवें उदर खंड को छोड़कर अन्य सभी खंडों में इनमें गुच्छिका होती है। इनमें वास्तव में दो रज्जु होते हैं जो गुच्छिका भाग से जुड़े रहते हैं। अधिग्रसिका गुच्छा या मस्तिष्क से तीन तंत्रिकाएं निकलती है, ऑप्टिक तंत्रिका, एंटेनरी और लेब्रोफ्रंटल अनुकंपी तंत्रिका तंत्र। फिर है अधोग्रसिका गुच्छिकाएं जो होती हैं उनके द्वारा जो चार तंत्रिकाएं निकलती है उसमें से है मैंडिबुलर, मैक्सिलरी, लेबियल और सर्वाइकल। जो मैंडिबुलर होता है मैक्सिलरी जो होता है मैक्सिला की प्रथम जुड़ी को बोलते हैं, लेबियल जो होता है उसके ओष्ठ तो ऊपर वाले ओष्ठ को बोलते हैं, और सर्वाइकल जो बोलते हैं गर्दन को प्रेषित करता है। क्लियर। फिर है तंत्रिका रज्जु। तंत्रिका रज्जु जो होता है उसमें जो छः से सात तंत्रिकाएं उत्पन्न होती हैं जो तंत्रिका रज्जु को प्रत्येक खंड तक फैलाती है, है ना। कॉकरोच में एक अनुकंपी तंत्रिका तंत्र भी होता है, इसमें से चार गुच्छक होते हैं, एक होता है फ्रंटल गुच्छक, दूसरा दो इस दो होता है एसोफिजिकल तंत्रिका तंत्र और एक होता है विसरल गुच्छिका, अन्नपुट जिसको क्रॉप बोलते हैं। ये मस्तिष्क से जुड़ी होती है। गुच्छिकाओं के द्वारा अनेक पतली तंत्रिकाएं निकलती है जो पेशियों, श्वास रंध्रों एवं आहार नाल के विभिन्न भागों को जाती है। इस प्रकार का है इसका तंत्रिका रज्जु का डायग्राम। उसके बाद है जनन तंत्र। कॉकरोच जो होता है यूनिसेक्सुअल होता है, इसमें लैंगिक द्विरूपता स्पष्ट रूप से दिखती है। अगर नर कॉकरोच का जो शरीर होता है वो मादा कॉकरोच से क्या होता है, छोटा होता है, ठीक है, और चपटा होता है। अगर नर जनन तंत्र में देखेंगे तो कौन-कौन से भागों से मिलकर बना होता है, वृषण, शुक्रवाहिनी, शुक्रवाहिकाएं, स्खलन नलिका, छत्रक ग्रंथि, संगोलिक या फैलिक ग्रंथि, शुक्राणुधर एवं जनन कोश के द्वारा। वृषण कहाँ पे पाया जाता है, तो छठवें उदरखंडों में पाया जाता है। प्रत्येक वृषण तीन पिंडकों का बना होता है। प्रत्येक पिंडकों का निर्माण जो होता है वो छोटे-छोटे गोल पुटिकाओं से होता है जो शुक्रवाहिका के चारों तरफ होते हैं। फिर है वॉस डिफरेंसेस कैसा होता है, यू आकृति में दिखाई देता है। स्खलन नलिका जो होता है वो मध्यवर्ती होता है, लंबा होता है और पेशीय वाहिनियों द्वारा शुक्रवाहिना वाहिनी के छह से सातवें से नौवें खंड तक पीछे की ओर बढ़कर नर जनन छिद्र में कोष्ठ में खुलता है। फिर है छत्रक ग्रंथि, यह शुक्र वाहिनी के नीचे थैले के समान नलिकाओं के गुच्छे में छाते के समान संरचना बनाता है, इस कारण इसे छत्रक ग्रंथि कहते हैं। ये तीन भागों में विभक्त होता है। ये इसका कार्य क्या होता है, शुक्राणु को पोषण देना। पहला है यूट्रिकुली मेजोरिस, यह लंबी व पतली नलिका है जो परिधि की ओर पाई जाती है। इसका कार्य क्या होता है, यूरिक अम्ल का संग्रहण करना। फिर है शुक्राशय। शुक्राशय जो होता है यह गोल गुब्बारे नुमा वेसिकल्स का बना होता है। सो अगर इसका कार्य देखेंगे तो ये शुक्राणुओं का संग्रहण करने का कार्य करता है। फिर संगोलित या फैलिक ग्रंथि, यह थैले नुमा मुग्धाकार सफेद रंग की ग्रंथि है जो छठवें उदरखंड से नौवें उदरखंड तक पाई जाती है। यह स्खलन वाहिनी के नीचे की ओर होता है और नर जनन कोश में नर जनन छिद्र के बाहर की तरफ खुलता है। इसका स्रावण जो होता है शुक्राणुधर की बाहरी परत का निर्माण करता है। अगर शुक्राणुधर का कार्य देखेंगे तो ये कॉकरोच में शुक्राणु को थैलीनुमा तेरह मिलीमीटर परिणाम तक शुक्राणुधर में जमा होता है। इसकी भित्ति जो होती है तीन अकोशिकीय स्तरों की बनी होती है। पहला है जनन कोश, जिसमें से है जनन कोश, ठीक है, जे, जेनिटियल पाउच जिसको बोलते हैं, ये नौवें और दसवें खंड में पाया जाता है अधर भाग में। इसको नर जनन छिद्र भी कहते हैं। इसमें गुदा खुलता है, ये काइटिन युक्त होता है और प्रवर्ध युक्त भी होता है, ठीक है। ये क्या करता है, अंतिम सिरे में होता है, इसलिए इसको बाह्य जनन अंग बोलते हैं। ये तीन असमित काइटिन प्रवर्धों जैसे कि फेलोमियर्स का बना होता है। ये तीन प्रकार के होते हैं, जिसे बायां, दायां और अधर फेलोमियर कह सकते हैं। फिर है आपका नेक्स्ट मादा प्रजनन तंत्र। इसमें क्या क्या पाया जाता है, एक जोड़ी अंडाशय पाया जाता है, एक जोड़ी अंडवाहिनी पाया जाता है, वेजाइना पाया जाता है, फिर मादा जनन छिद्र पाया जाता है, फिर है जननिक कोश पाया जाता है, जनन प्रवर्ध होता है, एक जोड़ी शुक्र ग्राहिकाएं होती है, एक जोड़ी संग्राहक ग्राहिकाएं होती हैं। अगर अंडाशय की बात करेंगे तो यह चार से छह उदरीय खंडों में पृष्ठ पार्श्व रूप में स्थित होता है। अंडाशय जो होता है अग्रभाग में एक धागे सदृश संरचना बनाता है। इस रचना से वो क्या होता है, जुड़ा रहता है। प्रत्येक अंडाशय जो होता है एक समान स्नायु आठ अंडाशय नलिका तथा कैलिक्स में बटा होता है। इस प्रकार का दिखाई देता है ये ओवेरी, इसमें ओवेरी होगा, ओविडक्ट है, कोलेटेनियल ग्लैंड है, ठीक, जेनिटियल चैम्बर जिसको बोलेंगे। फिर है ओविडक्ट। यहाँ पे बात की हम लोगों ने ओवरी की। इसमें क्या होता है, चार से छह उदरीय खंडों में पाया जाता है ये। ये दोनों जो होता है वो धागे समान दिखाई देता है इस प्रकार का। ये हो गया ओवरी, दोनों साइड पाया गया। फिर ओवरी से जो होता है ओविडक्ट। ओविडक्ट क्या करता है, ये दोनों अंडाशय को एक छोटी और चौड़ी पेशी नलिका के द्वारा अंडवाहिनी में खुलता है। फिर है वेजाइना। दोनों अंडवाहिनियां आपस में सातवें खंड में मिलकर एक छो, एक छोटी और चौड़ी योनि का निर्माण करते हैं। फिर है जनन छिद्र और जननिक कोश। योनि जो होता है वो आठवें आठवें खंड में उदर खंड पर एक दरार की भांति मादा जनन छिद्र द्वारा एक बड़े जननिक कोश में खुलती है। यह मादा कॉकरोच के उदर में स्थित होती है और एक नौकाकार रचना बनाती है। शुक्रग्राहिका तथा सहायक ग्रंथियां भी जो होती है वो जननिक कोश में आकर खुलती है। फिर है शुक्रग्राहिका। शुक्रग्राहिका जो होता है एक उभरे क्षेत्र शुक्रग्राही अंकुर पर खुलती है। बायां शुक्रग्राहिका जो होता है वो पूर्ण विकसित होता है। यह फ्लास्क नुमा संरचना होता है। इसका प्रमुख कार्य जो होता है वो कॉप्यूलेशन की क्रिया के दौरान शुक्राणु को एकत्र करने का कार्य करता है। दाईं शुक्रग्राहिका जो होती है नलिका में तथा मुड़ी में हो मुड़ी हो सकती है या शुक्रग्राहिकाएं जो होती है मिलकर संरचना का निर्माण कार्य करती है। फिर संग्राहक ग्राहिकाएं जो है वो आठवें, नौवें और सातवें, आठवें और नौवें स्टर्नम में होती है, जो क्या करती, सॉरी शाखित नलिकाएं रचनाएं होती है जो बाएं ग्रंथि दाएं ग्रंथि की तुलना में बड़ी और सुस्पष्ट होती है। दोनों जो दोनों ग्रंथियां होती है, है ना, शाखित नलिका में रचनाएं होती है। सहायक ग्रंथियां में तो दो दो ग्रंथि होती है, एक दाएं में होती है और एक बाएं में होती है और बड़ी और सुस्पष्ट होती है। दोनों ग्रंथियां एक ही छिद्र में खुलती है और दोनों जनन कार्य में कार्य करती है। फिर होता है उथिका, उथिका का निर्माण करती है। जनन वेस्म यह सातवें, आठवें और नौवें स्टर्नम में नौकाकार संरचना के रूप में स्थित होता है।
फिर है गोनापोफाइसिस, ये क्या होता है, तीन जोड़ी पाए जाते हैं, अंड निषेचक का कार्य करते हैं, अंडे को व्यवस्थित करने का भी कार्य करते हैं। फिर है कॉपुलेशन, मादा कॉकरोच में यह परिपक्वावस्था के पाँचवें सातवें दिन के बाद तथा नर में परिपक्व होने के दो चार दिन के बाद मैथुन की क्रिया करने का क्षमता प्राप्त होता है। मार्च से सितंबर माह में भारत में पाया जाता है। फिर है कार्य कायांतरण कार्यांतरण मेटामॉर्फोसिस, अंड कवच से एक नन्हा शिशु बाहर निकलता है। अंड कवच जो होता है उससे एक नन्हा शिशु बाहर कह, निकलता है जिसके निफ कहते हैं। इसमें लगभग 45 दिनों का समय लगता है। अर्थक का रंग जो होता है हल्का पीला, आकार में छोटा तथा जीव जो होता है वो पंख विहीन होता है। वृद्धि काल में ये अपना बाह्य कंकाल उतार देता है। इस कार्य से इसको निर्माचन कहते हैं। ये है इसका पूरा लाइफ साइकिल, ठीक है, लाइफ साइकिल देख सकते हैं आप लोग इसका यहाँ से। फिर है कॉकरोच का आर्थिक महत्व। अगर लाभ देखो, कोई भी चीज़ क्या होता है उसका लाभ भी होता है और हानि भी होता है, तो इसका लाभ देखेंगे हम लोग तो लाभ क्या क्या है। कुछ दक्षिणी अमेरिका में इसमें माया भोजन के रूप में खाया जाता है। दक्षिण अमेरिका देशों में म्यांमार में यह भोजन के रूप में इसको भोजन के रूप में खाया जाता है। यह खाद्य श्रृंखला का आवश्यक घटक होता है। चिड़िया, रोटेंडस एवं छिपकलियों का यह प्रिय आहार होता है। खाद्य श्रृंखला में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है फूड चेन सिस्टम में, और जीव वैज्ञानिकों के अध्ययन हेतु नमूने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। अगर इसका हानिकारक क्रियाकलाप देखेंगे तो यह वृक्षों के फले, जड़ें, छाल आदि को खाकर उनको नष्ट कर देती है, खाद्य सामग्रियों को खाकर उसको नष्ट कर देती है, है ना, और मानव शरीर की कोमल त्वचा को भी नष्ट कर देती है। अनेक रोग वाहकों का भी कार्य करता है, जैसे कि हैजा, अतिसार, टाइफाइड, क्षय रोग, कीटाणु इनके इनके शरीर में चिपक कर प्रसारित होते हैं। कॉकरोच जो है कागज, कपड़े, चूड़े, जूते, पर्स तथा अनेकों घरेलू सामानों को भी क्या कर देता है, नष्ट कर देता है। इसके साथ हमारा जो कॉकरोच का संपूर्ण बॉडी का हम लोगों ने कंकाल तंत्र, जितने भी तंत्र होते हैं, जितने भी बॉडी में संरचनाएं होती है, क्या कौन कौन से क्रियाकलाप होते हैं, कौन से क्रियाकलाप कैसे होते हैं और किन किन भागों के द्वारा संपादित होता है, इसके बारे में हम लोगों ने जाना। और आई होप आपको ये सारे टॉपिक जो क्लियर हो गए होंगे। पार्ट सात भी आपके यहाँ पे समाप्त होता है, जिसके सारे टॉपिक्स आपको इस वीडियो में बता दिए गए हैं। और इन्हीं में से क्वेश्चन आता है। और जो कॉकरोच वाला हम लोगों ने पार्ट पढ़ा उसमें से दो क्वेश्चन आपको देगा ही देगा, एक बड़े नंबर के लिए देगा पाँच से छः नंबर के लिए, और एक देगा दो से तीन नंबर के बीच के लिए। CG Shiksha में जुड़े रहिए नेक्स्ट वीडियो के लिए, नेक्स्ट चैप्टर के लिए। धन्यवाद।